कि अज़दी की सिनेमा घर में लगने वाली है तो देखिए और उस अच्छे काम को सराहिए मैं इसमें टोटली 5 स्टार देना चाहूंगा सिर्फ अन्पम जी के काम को लेकर अन्पम जी का करेक्टर लीड था सबसे बड़े एची है कि जो कहानी जिन्हों ने लिखी है सबसे बेश्ट चीज हो थी कि उन्होंने मतलब कि आज के टाइम में जहां पर लोग मतलब कोई भी फिल्म मना दे उसमें पब जी गेम तिलर मार्पिड एकसंस सब कुछ होता है लेकिन यहां पर इमोशन था और बहुत ही अच्छा इमोशन था जिन्होंने मतलब कि एक फैमली से अपने लोगों से आसपास के लोगों से कैसे कनेक्टविटी करना चाहिए उस चीज को लेकर अनपव जी ने बढ़ावा दिया है और बच्चों को भी उन्होंने इन्वाल्व किया बच्चों को मोबाइल से दूर रखने की कोशिज की उनको जो बच्चों को साइलेंस ल जाके देखिन, तैंक यू सो मच। पिल्म आज़े पीजिटेश विल्मादेटर्री ओर फेल्मादेटर्री निर्मादेटर्री इंग। सब काम अच्छा है और एक fun-filled family entertainer आपको अगर देखनी है तो थेटर में जरूर जा के देखिए और इस्पेशली अनुपम जी अनुपम केर के परफॉर्मेंस के लिए उनकी energy के लिए enthusiasm के लिए ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए और बाकी के अलाकार भी जो है फिल्म में श इस फिल्म देखके समय आपके चेहरे पर एक smile रहती है तो सबसे बड़ी बात है तो जरूर देखिए मैं जरूर रेकमेंड करूं इस फिल्म का best part तो कहा जाए तो एक फिल्म की जो philosophy है कि कभी हार नहीं मननी चाहिए अगर आप गिरते भी है तो फिर से खड़ा होना है तो इसमें की philosophy उन्हाने इंहरेट की है तो वही बात है और अनुपम जी जैसे के मैं ने कहा तो वो सबसे बड़ी आस्यत है जी क्या कहना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में ये फिल्म तो बहुत अच्छी है जो आदमी बुड़े पड़ जाते हैं तो उनको अपने आपको बुड़ा नहीं मानना चीए उसको दिखाया है कि जो यंग आदमी ने कर सकते हैं वो इसमें बुड़े ने और उनने दिखाया कमाल तो इसमें बहुत अच्छा है इसमें से आप लापके बारे में कि बुड़ा पर लाप कहें जीना चाहिए आदमी कहते हैं कि रिटार हो जाते हैं तो रिटार का मतलब ये ने कि घर पर और इस फिल्म को मैं पांच स्टार देना चाहिए बहुत अच्छी मुवी थी बहुत इंस्पायर किया है और सबको देखना चाहिए जाके तो बहुत अच्छी मुवी थी जैसे parents की value के बारे में parents की value करना चाहिए बाहर जाके कैसा लगता है parents को तुमें को लगता है सबको देखनी चाहिए movie जो एक जोक था उसमें बीच में बस वही सबसे बैसी न था सब देखे के तो उनको पता चलेगा क्या था बहुत अच्छी acting थी बहुत humble है वो सब्चे थे सब बहुत अच्छा का था सब्चा था था ठैक्युक्त अचलो पर है कि अच्छी की फिल्में तो बहुत अच्छी होती है काफी सालों से देखता हूँ और फिल्म देखे बड़ा अच्छा लगा तोड़ा लेट आगा हम अगर कल रिलीज हो रही ही दैस तारीक को और मैं कल फिर जरूर देखूंगा पूरी फिल्म लोगों को क्या कमेंट करेंगे लोगों को मैं यही कहूंगा कि जो यहां पर इनोंन पूरी फिल्म कल देखूंगा लास्ट लास्ट में थोड़ा लेट आगया अदा गंटा देख पाया कितने इस्टार देना चाहें में इस्टार में अभी महक्या दे सकता हूं अगर फिर भी प्रेंड हाफ हमने अभी फिल्म देखी है श्यू शास्त्री बल्बुवा और एक बहुत मझाईगा बस कुछ फिल्मे ऐसी होती है कि अभी हमारी आधत कैसी हो अगया कि बहुत जल्दी ओल्दी हमको सीन चाहिए बहुत जल देली कहानी हमको और थोड़ा से भी कहीं रुकती है ना तो हमको बोर होने लगता है तो पेशिंस के साथ कुछ फिल्में होती है जो आपको वो जो औरा होता है फिल्म का वो जो टाइम होता उसको फील कराने के लिए ना थोड़ी रुकती है तो यह आप ध्यान करेंगे आप फील करना शुरू करेंगे और मजा आएगा और एक ऐसी फिल्म है जो आप अपने परिवार में किसी के साथ भी दे सकते हैं कई बार आजकल बहुत ऐसा होता है बहुत ओपन और बोल्ड कहानिया हम देख रहे हैं पर या टीवी पर भी या फिल्मों में कि हम अ फिल्म में सभी का काम अच्छा है अनुपाम खेर आपको मतलब प्रभावित करते हैं नीना जी मतलब कुछ लोगों के काम के लिए हमको उनकी एक्टिंग के बारे में बात करने की ज़रत नहीं है वह अच्छे एक्टर हैं यहां पर कहानी हीरो है और हमारे साथ एक चीज औ और भी है कि हम बॉलीवड की कई फिल्मों को फी देड़ दो साल से हम ऐसे देखते हैं कि अच्छी कहानी कांटेंट नहीं है और कई बार बड़ा प्रोमोशन नहीं होता है बड़ा एक्टर नहीं होता है तो ऐसी फिल्म में छूट जाती हैं तो आप छूटे नहीं कि मलत हम तो और जुगल हंसराज के बारे में बात हुई है मैंने बताया जुगल हंसराज आपको प्रभावित करते हैं बहुत दिनों के बाद उनको देखा है तो मज़िदार लगता है उनको भी देखना और वो और भी काम करें उनको और भी देखना अच्छा लगेगा और अनुपम क बेटे का किरदार है उनका तो बिल्कुल फिट बैठते हैं फिल्म को मैं साड़ी तीन स्टार देता हूं और रेक्मेंड करूंगा कि आप सभी लोग फिल्म जरूर देखें क्योंकि एक सुन्दर कहानी अच्छा वांटेट है